जय श्री राम मित्रों, हिंदू पंचांग के अनुसार रक्षाबंधन श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाएगा। राखी बांधने से जुड़ी एक खास बात बहुत कम लोगों को मालूम होता है कि भद्राकाल में राखी नहीं बांधनी चाहिए। शास्त्र और मुहूर्त शास्त्र में भद्राकाल को अशुभ माना गया है। ऐसे में आइए जानते हैं कि इस साल राखी कब मनाया जाएगा। साथ ही ये भी जानेंगे कि भद्राकाल कब समाप्त हो रहा है और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल 19 अगस्त 2024 को रक्षाबंधन मनाया जाएगा। हिंदू कैलेंडर के अनुसार शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 19 अगस्त को प्रातः तीन बजकर चार मिनट पर शुरू होगा। वही इसकी समापन की बात की जाए तो 19 अगस्त को मध्य रात्रि ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर समाप्त होगा। राखी बांधने का जो शुभ मुहूर्त है, वह हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल राखी बांधने का शुभ मुहूर्त दोपहर एक बजकर तीस मिनट से रात्रि नौ बजकर सात मिनट तक रहेगा। कुल मिलाकर शुभ मुहूर्त सात घंटे सैंतीस मिनट का होगा, यानी राखी बांधने का शुभ मुहूर्त का आरंभ दोपहर एक बजकर तीस मिनट के बाद होगा। राखी बांधने का शुभ मुहूर्त का समापन रात्रि नौ बजकर सात मिनट पर होगा। आप सबको पता होगा कि भद्राकाल में राखी नहीं बांधी जाती है, क्योंकि भद्राकाल के समय को अशुभ माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार इस दौरान कोई भी मांगलिक कार्यक्रम नहीं किया जाता है, जिसमें राखी बांधना भी शामिल है। भद्राकाल में राखी बांधने से भाई बहन के रिश्ते में तनाव आता है और मनोकामनाएं भी पूरी नहीं होती है। इसलिए रक्षाबंधन का पवित्र कार्य शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। यही कारण है कि लोग राखी बांधते समय भद्राकाल का ध्यान रखते हैं और शुभ मुहूर्त में ही राखी बांधते हैं। आइए अब जान लेते हैं भद्राकाल का समय। पूर्णिमा तिथि के आरंभ के साथ भद्राकाल की शुरुआत हो जाएगी और भद्राकाल की समाप्ति 19 अगस्त 2024 को दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर होगी। भद्रा मुख 19 अगस्त को प्रातः दस बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। भद्रा पूंछ 19 अगस्त को प्रातः नौ बजकर इक्यावन मिनट से प्रातः दस बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। इस समय में राखी नहीं बांधनी चाहिए। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।